पॉलर्स जुड़ गए हैं उसे बात कर लेती हैं हर्याणा से हैं दीन देयाल जी स्वागत है आपका हलो सर टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजे सवाल करिए अपना आपकी उम्र कितनी है उम्र साशा होगी दो साम के लगाता साइकार होगी जी हाँ दीखे जब यह मर्ज होता है तो हम इलाज करते हैं बहुत अच्छा इलाज है वो जो अलोपैटिक इलाज बहुत अच्छा है टाइफाइट का और वो साथ दिन पंदरह दिन लगदार करने से टाइफाइट का जाना मुमकिन होता है बहुत अच्छी दवाएं हैं अलोपैट में और यह होता क्या है टाइफाइट हमारे आत्मों में गंदगी हो जाती है जिसकी वज़े से बुखार होता है और पूरा पेट मतासिर हो जाता है वो इंफेक्शन हमारे पूरी बाड़ी में आ जाता है जिसका एक टेस्ट है तो हमें इलाज करने के बाद पूरा फिर एक टेस्ट कराना चाहिए कि अब हमारे जिसम में टाइफाइट तो नहीं है और एक आसान नस्खा है वो आप उसके साथ में ले सकते हैं दोखिए एक पौधा होता है वो जंगली पौधा है जिसे हम चिर्चिटा कहते हैं चिर्चिट एक जंगली पौदा जिसे कोई उप जाता नहीं है बलके खुद ही उप पच्छता है खेतों के किनारे पे सडकों पे यहां से मैं जाता हूँ कहीं पर गाड़ी से तो बहुत खड़े मिलते हैं सडकों के किनारे गावों में बहुत होते पालक की तरह इसका पत्ता होता है तो इस पौधे की जड़का छिलका जड़का छिलका ले ले उसे दो दाके एक तीन चार इंच का जड़का छिलका रोजाना उबाल के पिया करें और डॉक्टर्स का इलाज भी ले तो आपको ठीक होना मुम्किन है अगली कोलर स्वागत है आपका जी रादे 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 अदा वेलकम जी बताइए आपकी बेटी तो बेटी है आपको इसको इसको बहुत पसंद करते हैं शहल जा को हाँ सहिल्या मुन बहुत प्यार करती हुए सहिल्या से शुक्रिया जी बताइए मैम सवाल क्या है सवाल मेरा यह है कि दो तीन सवाल है मेरे मेरा बेटा जो था वो बरेली से जैटून का शिर्का लाया ठीक जैटून से शिर्का लाया था तो वो जैटून का शिर्का लाया था तो वो जैटून का शिर्का लेके आया थे आपके बेटे फिर तो वो जैटून का शिर्का लेके आया थे आपके बेटे तो वो जैटून का शिर्का लेके आया थे आपके बेटे फिर तो वो जैटून उसमें दो, तीन, चार वो पड़े हैं, छोटे-छोटे पीस, और मैंने पी के देखा क्यों, मैंने आप कहां से जर्टून का छिर्का, और सबसाली चीज मैंने मनाई थी, गोंड मोदिंगा, जब अहां तो वो नकली है, साथ. हाँ, देखिए, मैं तो कहा ही रहाँ के, और कोई सवाल हो तो कर लिजे, सब लोग नकली बनाने लगे, और वो पीस भी डाल देते हैं, जटून के. हाँ, सवाल मेरा ये है, कि मेरे मतलब जब जटून का सिर्का में पीची हूँ, हर तरह मुस्में बो सब्सकीज मिला के पीची हूँ और तरह बहरा सब, अब मैं जैसे ही सुबर एक समस्त पीची हूँ, तो मेरे एक दम लैट भी ना आती है. ठीके, अच्छा देखिए, मैं सबको आज कर, और कोई कामी नहीं कर था, यहीं बतारा हूँ कि, नकली सिर्के भी बना लिए, मैं जो भी चीज बताता हूँ, पहले तो असली मिलती है, फिर सारे लोग, जो वेईमान लोग हैं, वो नकली बना लेते हैं, जैतुन का सिर्का भी नकली बना लियां लोगोंगे इसका रंग जो है वो काफी कलर हो चाई जैसा काफी जैसा कलर होता। और मैंने तो सब को खरीदा जो भी जहां जिसने बनाया उसको मंगाया और चेक किया मेरे पाद पूरा इंतजाम है तो सब नकली बना रहे हैं कैमिकल के बना रहे हैं तो वो फाइदा नहीं देगा और यह असली सिर्काद आप ले लीजे और इस्तमाल करिए अगर लेटीन कम होती है तो धनिये का पाउडर एक चमच आप खालिया करिए उसके बाद में तो आपको यह परिशानी भी ठीक होना मुम्किन है यूपी से है रंजीत स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार और राकीम साथ को भी पर्चू के पना अगर जाहिन वेलकम बताएए भाइ क्या सवाल है में की वाहाख मैं मिला है अचछा क्या दवा मंगाई है क्या टबीट खराब है अभी क्या हाल है अभी तेन आदू के लिए अपने भाईया के लिए मंगाया है दवा जिनकी उनों 35 साल है उनको support रुसक्त केर मंगाया हूँ अभी पहुंचा, कल हमारे यहां पहुंगा, तो आज से शुरू किया हूं, ठाने के लिए ठीक है, ठीक है और अपनी भावी के लिए जिनकी उमर बत्तीस साल है, उनके लिए भून किया मनाया हूं वो ज्यादा तकलिफ में है, दफ साल से उनको कमर में दद राता है, पूरा अच्छा, वो नो दवा यूज करने शुरू की? हाँ, उन्होंने भी आज से ही कल तो दय हमारे तक दवा पहुंचा है, और आज से शुरू की है ठीक है, ठीक है तो आज से पूछना चाहता हूं पर कि एक वा वो तो बताए हैं की कैसे लेना, लेकिन आप भी बताजेते कि उनके साथ आज से लेना है ठीक है ठीक है अच्छा, खूब वोर से सुनिये, भावी को आदा आदा गिराम देना है, गौन सिया, आपने उनके लिए मंगाया है और पांच-चाथ दिन सबर करें, काफी तकलीफ में है, सबसे ज़्याद तकलीफ में भावी है और देवर इतना ख्याल कर रहे हैं, तो भगवान उनको ज़रूर अच्छा करेंगे ऐसा मैं भगवान से निवेदन करता हूँ तो आदा आदा गिराम दें, और भावी से कहें के जमीन में बैटके जो हम काम करते हैं, ये ज़ाड़ू पहुंचेगा, बिल्कुल न कराएं और खड़े होकर किचन में काम करना चाहें तो करते रहें और बहुत अच्छा, बहुत अहसान उन पर हुगा, अगर ऐसा वेस्टरन टौैलेट का उप्योग भू करें नहीं है तो लगवा दीजे, दवा से भी ज़्यादा जलूरी है क्योंकि भावी को बहुत तकलीफ है और पांच-साथ दिन में फाइदा शुरू होना चाहिए, एक महिने में बहुत अच्छा फाइदा जैसे जो शिद्धत होती ना, मर्द की जो जीने नहीं देती, मर्द की शिद्धत, रोक की शिद्धत, वो खतम होती सबसे पहले, वो खतम होगी तो मरीज को इतमनान आ जाता है कि हाँ, अब मुझे फाइदा हो रहा है रुद पढ़ने पर कोई भी दवा दे सकते है, इसे छोड़े नहीं, अपने डैड़ी को दो दो चमच या तीन तीन चमच जैतून का सिरका दे सकते हैं, खाने के बाद पानी में मिला कर, या सबजी सालन में मिला कर, उनके बहुत अच्छी फाइदा शुरू होगा, आज से शुरू किया है, और दो-चार दिन सबर करें, आपको फाइदे नजर आने लगें, तो हमें दुबारा कॉल करिए, हमसे बात ना हो तो हमारे हेल्प लाइन नंबर पर डॉक्टर बैठते हैं, उनसे अपने पूरी विस्तार से बात करके, आप इत्मिनान हासिल कर सकते हैं, वियारा से हैं नीलम जी, स्वागत है आपका, हैं जी, ये पूछना था जी हात में, ये सज्य हात में, मतोब बाह से लेके हात तक साऱ सुनों जटता है, और गोड़ए में भी पूपलम है और वी पी भी हाई रहता है, मतोब इसके लिए कोई दुबाइज बताओ हमें, आ अच्छा देखिए पंद्रा साल से आप तकलिफ उठा रहे हैं मैं आप से तीछ चार महीने मांगता हूं अईरवेदिक युनानी के लिए और देखिए घरे लिए उसके हैं एक तो आता है गॉन सिया और देखिए नकली बहुत आ गया है रोस कॉल्स आती है नकली ले ले लिए अभी कॉल्स आई थी के नकली मिल गया और फाइदा नहीं हुआ असली गॉन सिया ले हाली सो गराम भी अगर मिल गया तो ये 15-16 रुपर रोस का इलाज है आदा गराम ब्रेट पेशर भी है और दूद वगयरा ब्रेट पेशर वालों को नई पीना चाहिए और दूद पीएं तो बगएर चर्बी वाला पीएं इसमें चर्बी की मातरा कम होनी चाहिए यह आपके जोडों के दर्द के लिए है नसों की मजबूती के लिए है नसों में खिचाओ के लिए, कमर में दर्द की, जहां भी दर्द है उसके लिए और अगर आप एक पेस्ट बना लें और अद्रक लेसन का एक चटनी टाइप का बना लें और इसमें ज्यादा हो अद्रक और लेसन और बाकी चीजें नमक मिच तो सब डालते ही हैं अपरी जरुट की डालें, टिमाटर भी डालें, सब कुछ डालें लेकिन अद्रक लेसन बहुत सारा हो और तो को हम गाउंवाले क्या करते हैं कि जब चटनी को ऐसे लगाते हैं रोटी पे और उसी से खाना खा लेते हैं यह सालन भी होता तब भी लगा लेते हैं मेरे घर में भी यूज होती है अद्रक लहसन का जब ज़्यादा चटनी इस्तमाल करेंगा खूब इस्तमाल करिये तो यह कॉलिस्टॉल को डाउन करता है आपके और खूब पतला करता है इसे आप लगातार ले तो आपको फाइदा होना मुम्किन है इसी के साथ कुछ कॉलर्स और जुड़ गए हैं उसे बात कर लेते हैं यूपी से हैं एकी तिवारी जी स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार आदब आदब रुकावट हुआ उसमे सुलेमानी या तमाम परकार कियों चीजी इसके अलावा आप चिलवजे का गोन भी सर बताते हैं तो सबस्लाव स्वाल हमारा यह है कि इनने सबसे अच्छा मस्का कौन सा है ठीक है ठीक जो देखिए बहतरीन जो दवाएं हैं इसमें भी ऐलो पैट बहुत अच्छा काम करता है जो इंग्लिश दवाएं आप लेते हैं लेकिन उसके नुक्सानाद बहुत होते हैं और वो अपनी जरुरत में कभी कभी तो आप ले सकते हैं हमेशा नहीं ले सकते हैं और गौन चिलगोजा जो है वो काफी तेज होता है चिलगोजा जो है वो सबसे महंगा ड्राइफरूट है और उसका गौन उससे भी महंगा है दुनिया का सबसे महंगा ड्राइफरूट तो इसका आदा गिराम ही एक बार या जाज़ जाज़े दो बार वो भी छे घंटे के फर्क से ले सकते हैं उसमें कैफियत है अगर आपको वीरिये पतला है तो एक या दो चम्मच इस अब गोल की भूसी के साथ लें दूद्ब मिलाके उससे ये लें आदा गिराम और बहुत ही परिशानी हो तो एक गिराम भी ले सकते हैं लेकिन ये काफी तेज होता है मैं आपको बताता हूँ और जिन लोगों को स्वपन दोश हो जाता है बहुत लोग ऐसे हैं करोड़ों जो रोज़ आना उनको स्वपन दोश होता है तो एक इनसान को अगर वो शादी शुदा नहीं है तो दो तीन बार हम इसे एहतलाम कहते हैं सवपंदोश हो सकता है इसे ज़्यादा होता है तो फिर हम अंदर से कमजोर होने लगते हैं और पिर इलाज करते हैं बहुत ज़्यादा किसी सूरत फाइदा नहीं होता तो इसके लिए ले सकते हैं और बहुत ज़्यादा इस बारे में बात नहीं करना चाहूँ हूँ क्योंकि मैं इस बारे में बात बहुत कम करता हूँ मैंने कभी भी कोशिश नहीं कि कि इस बारें बात करो और जितने भी लोग हैं इस तालुक से अब उन से मैं कहता हूँ कि मेल और फीमेल दोनों के लिए है जिन को वाइट डिस्चार्ज हो और एकजीमा के लिए भी बहुत अच्छी दवा है एकजीमा दाने बारिक बारिक हातों पर या पैरों पर हो जाता है एकजीमा जो किसी सूरत नहीं जाता उसमें इसकी आदी खुराक आदा गिलाएं खुराक काफी अच्छा काम करती है पर मेरा जाती तजर्बा लेकिन असलिए मिलना like बात करें आप हमारे हईवाएं नंबर पर are और यह सबसे वहतर दवा हम कह सकते हैं बागवान दाज गुप्ता जी स्वागत है आपका। जी में नमस्कार, जी नमस्कार सर, हकीम जी से बात करना चाहता हूं, जी भाई बात हो रही है ब्दाज्धाज जी, आदावर्द भाई, आदावर्द भाई, जी करते है, के मेरा पोता है पंदरे साल का, जी कि इस बारे में बात करना चाहरा हूँ में मेरा पोता है 15 साल का तो जी सर तीवी मत सुनिये सर तीवी सुनेंगे तो देर में जवाब देंगे मैं में बात कर रहा हूँ हाँ 15 साल का पोता है जी तो क्या है उसके बाल जो है बहुत घरते हैं डेंडरस बहुत रहती है तो उसके बारे में जो है बाल हलके भी बहुत हो गए तो उसके लिए जो है उसके क्या उपचार जो है तोड़ा ठीक है अच्छा देखिए नजला खांसी बलगम छीके ऐसे सब आता है तो उसका उपचार अलग है और ये सब नहीं है बहुत जादा नजला खांसी बलगम छीके का पावलम है तो उसका इलाज अलग से करना होगा तब ही अच्छा हो पाएगा और अगर इसको ये रोक नहीं है तो फिर इजी ली आप देखिए सफेद गॉन मोरिंगा अच्छा गॉन मोरिंगा में भी लोग भई मानी करने लगे हैं लाल टाइप का देते हैं पीले टाइप का देते हैं सफचे वाला लेना जो ऑफ वाइट कलर का होता है या बरफी जैसी होती है न मिठाइयों मैं ऐसा तो ये ले ले और एक गिराम रोजाना पानी में मिलाकर और दूद में मिलाकर या सबसे अच्छा नारियल पानी मिलाकर अगर आप हैसियत दार हैं तो उन्हें दे सकते हैं तीनों से काम करता है लेकिन नर्यल पानी के साथ जादा अच्छा काम करता है इन्हें काफी दिन तक पिलाएंगे तो फाइदा होना मुम्किन है